उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन है Discussion का। इस पे हमारी पहले भी एक दफ़ा बात हुई जब हम पोस्ट का लेक्चर ले रहे थे कि यहाँ पे आपकी जो वेबसाइट की पोस्ट की डिफ़ॉल्ट सेटिंग होती है वो आप मैनेज कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी वेबसाइट पे जो कमेंट्स हैं वो अलाउ ना हो तो आप सिंपली यहाँ पे allow people to submit comment को अनचेक कर देंगे और यहाँ पे automatic close comments for older post को यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद वन एंटर कर देंगे तो आपकी वेबसाइट में से जो पोस्ट जो कमेंट्स होंगे वो डिसेबल हो जाएंगे। ओके, उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि आपकी वेबसाइट में कोई भी अगर कमेंट करे तो वो उसी वक्त लाइव ना हो जाए, मतलब कि अगर मैंने मैं आपकी वेबसाइट पे आया हूँ wordpress की वेबसाइट में और मैंने एक कमेंट किया आपकी किसी भी पोस्ट पे तो वो उसी वक्त लाइव ना हो जाए, दूसरों को उसी वक्त नज़र ना आए जब तक कि आप खुद एक दफ़ा वो कमेंट पढ़ के उसको अप्रूव ना करें। तो सिंपल आप Discussion के टैब में आएंगे और यहाँ पे आप स्क्रॉल अप करेंगे और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है बिफोर कमेंट अपीयर्स। यहाँ पे आप सिंपली पहला ऑप्शन देख सकते हैं comment must be manually approve. आप इसको चेक कर देंगे तो अब कोई भी कमेंट तब तक साइट पे शो नहीं होगा जब तक कि आप उसको अप्रूव नहीं करेंगे। तो ये Discussion के टैब में हमारे पास काफ़ी ऑप्शंस अवेलेबल हैं, आप एक दफ़ा इसको ज़रूर गो थ्रू करें ताकि इसमें जो जो ऑप्शंस हैं वो सारे आपको पता चल जाएं। नेक्स्ट हमारे पास ऑप्शन है Media का। यहाँ पे आपकी wordpress की वेबसाइट की जितनी भी इमेजेस हैं उसकी आप डिफ़ॉल्ट विड्थ मैनेज कर सकते हैं। मतलब कि जो हमारा थंबनेल है, जो हमारी मीडियम इमेज है और जो हमारी लार्ज इमेज है उसका जो साइज़ होगा वो आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे कि हम जैसे ही हम Media टैब में आए हैं तो आप देख सकते हैं सबसे पहले लिखा हुआ है थंबनेल साइज़। यहाँ पे आप इस थंबनेल साइज़ को चेंज कर सकते हैं। मतलब कि आप चाहते हैं कि जो आपकी wordpress की वेबसाइट में जो इमेजेस हैं उनका जो थंबनेल साइज़ हो वो हंड्रेड बाई हंड्रेड हो, तो आप सिंपली यहाँ पे Media के टैब में आएंगे और यहाँ पे हंड्रेड बाई हंड्रेड कर देंगे और इससे क्या होगा कि आपकी वेबसाइट में जितनी इमेजेस होंगी उनका जो थंबनेल साइज़ हो जाएगा वो हंड्रेड बाई हंड्रेड हो जाएगा। उसके बाद आप चाहते हैं कि आपकी वेबसाइट में जो लार्ज इमेज साइज़ हो वो eight hundred by eight hundred हो, तो वो भी आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। लास्ट ऑप्शन हमारे पास है कि जब भी आप अपनी वेबसाइट में कोई इमेज अपलोड करें तो वो जो बैक एंड में है उसमें स्टोर किस तरह होनी चाहिए। तो आप अगर यहाँ पे इसको ऑर्गेनाइज इस ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो आपकी इमेजेस एक फोल्डर में ही अपलोड नहीं होंगी। मतलब कि अगर आप इस ऑप्शन को अनचेक कर देंगे ना तो आप जब भी कभी कोई इमेज या कोई भी फाइल अपलोड करेंगे तो वो सिर्फ और सिर्फ अपलोड्स के फोल्डर में अपलोड होती जाएगी और कोई भी ऑर्गेनाइज नहीं होगी फाइल। हज़ार फाइलें भी होंगी तो वो एक ही फोल्डर में अपलोड हो जाएंगी। लेकिन अगर आपने इस ऑप्शन को चेक किया होगा तो अगर आपने इस मंथ में कोई फ़ाइल अपलोड की है तो इस मंथ की डेट के साथ एक फोल्डर बनेगा और इस मंथ की फाइल्स उस फोल्डर में सेव होंगी। इसी तरह जब नेक्स्ट मंथ शुरू होगा तो नेक्स्ट मंथ की डेट के साथ एक फोल्डर बनेगा और नेक्स्ट मंथ जब भी आप कोई फाइल अपलोड करेंगे तो उस डेट के फोल्डर में वो फाइल अपलोड होगी। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। इससे क्या होगा कि आपकी फाइल्स जो होंगी वो ऑर्गेनाइज्ड रहेंगी और आपको अगर आपको कभी फाइल ढूंढनी, बैक एंड में जाके फाइल ढूंढनी होगी तो ये आपको काफ़ी मदद करेगा। इस तरह आप यहाँ पे Media के टैब में क्या क्या काम कर सकते हैं कि आप अपनी इमेजेस का साइज़ चेंज कर सकते हैं और जो फाइल्स अपलोड हो रही हैं उसको ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। ये चेंजेस करने के बाद आप सेव चेंजेस पे क्लिक करेंगे तो आपके चेंजेस अप्लाई हो जाएंगे। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है वो है Permalinks. ये हमारे पास एक बहुत ही पावरफुल ऑप्शन है। पावरफुल ये किस सेंस में कि आप देख सकते हैं कि जब भी हम किसी पेज में जाते हैं ना तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक यू आर एल होता है। ये U R L S E O friendly होना चाहिए। आपने काफ़ियों से सुना होगा कि जो आपकी वेबसाइट के यू आर एल जो होने चाहिए वो एस ई ओ फ्रेंडली होने चाहिए। तो wordpress में ये बहुत ही आसान है अपने यू आर एल्स को एस ई ओ फ्रेंडली करना। अगर आपकी वेबसाइट में कोई यू आर एल सही से नज़र नहीं आ रहा, मतलब कि आपकी वेबसाइट में जो यू आर एल्स नज़र आ रहे हैं वो इस तरह फॉर्मेट में नज़र आ रहे हैं, आपने किसी पेज पर क्लिक किया है तो वो एक बहुत ही अगली सा एक यू आर एल आ गया, पेज I D fifty four. आप उसको एक pretty S E O friendly U R L रखना चाहते हैं तो आप सिंपली Permalinks के टैब में आएंगे और यहाँ से जो कॉमन सेटिंग है वहाँ से आप सिलेक्ट कर देंगे पोस्ट नेम को और उसके बाद सेव चेंजेस कर देंगे। अब जब आप यहाँ पे आके किसी पेज पे जाएंगे तो जो उस पेज का नाम होगा, मतलब जो यू आर एल बनेंगे वो सारे एस ई ओ फ्रेंडली होंगे। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है और आपको इससे ज़रूर फ़ायदा उठाना चाहिए। इससे आपकी wordpress की एस ई ओ भी काफ़ी इंप्रूव हो जाएगी। लास्ट में हमारे पास ऑप्शन आ जाता है Privacy का। यहाँ पे जो आपकी wordpress का Privacy पेज है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। सिंपल आप एक यहाँ पे पेजेस में एक न्यू पेज बनाएंगे, Privacy, उसका नाम रख देंगे Privacy पॉलिसी। वहाँ पे जो भी आपने Privacy अपनी टेक्स्ट ऐड करना होगा वो ऐड कर देंगे और यहाँ पे सिंपली यहाँ पे आने के बाद यहाँ से Privacy पॉलिसी का पेज सेलेक्ट करके यूज़ this page पे क्लिक कर देंगे और वो सेटिंग्स सेव हो जाएगी। तो ये था हमारे पास wordpress में सेटिंग्स का टैब। इसमें आपने देखा कि हमारे पास काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल ऑप्शंस अवेलेबल हैं। होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो में कोई बात समझ ना आई हो तो काइंडली उसको कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछें, मैं उसका जवाब दूंगा। वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको इस तरह की वीडियोस मिलती रहे। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।